नमस्कार, मैं हूं anupam anoop, आप देख रहे हैं the Khabardar news. CAA यानी नागरिकता संशोधन कानून। नागरिकता संशोधन कानून के तहत प्रदर्शनों की भरमार है और कभी प्रदर्शन समर्थन में तो कभी विरोध में हो रहे हैं। पिछले 1 से 1.5 महीने बीत चुके हैं इस कानून को पारित हुए, लेकिन उसके पश्चात प्रदर्शनों का दौर लगातार दिनों दिन चलता रहता है। और इन्हीं प्रदर्शनों के तहत मध्य प्रदेश के विदिशा जिले के कुरवाई नगर के मुस्लिम समुदाय के द्वारा NRC CAA के खिलाफ मौन जुलूस निकाला गया। आपको बता दें कि मुस्लिम समाज के नेतृत्व में सभी धर्म के लोगों ने हजारों की संख्या में एकत्रित होकर CAA, NRC, NPR के विरोध में मौन जुलूस निकाला और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के नाम तहसीलदार महोदय को ज्ञापन सौंपा। इस जुलूस में भीम आर्मी के लोगों ने भी बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया। जुलूस के लिए सभी धर्म के लोग जामा मस्जिद के पास क्लब ग्राउंड में हजारों की तादाद में इकट्ठा हुए। यहाँ पर सभी धर्म के नेताओं ने उन्हें संबोधित किया और CAA, NRC जैसे काले कानून से होने वाले नुकसान के बारे में लोगों को अवगत कराया। उसके बाद सभी धर्मों के लोग एकत्रित होकर मौन जुलूस के रूप में तहसील कार्यालय पहुंचे, जहां पर CONGRESS पार्टी के प्रदेश महासचिव सुनील बोरसे एवं मौलाना खलील ने लोगों को संबोधित किया और CAA, NRC, NPR जैसे काले कानून से होने वाले आर्थिक नुकसान और सामाजिक नुकसान के बारे में लोगों को बताया। साथ ही साथ मौलाना खलील ने कहा कि हमारे संविधान में अनुच्छेद 14 व 15 के विरोध में यह कानून लाया गया है। हमारा देश सभी धर्म के लोगों को समानता का अधिकार देता है, मगर भारतीय जनता पार्टी वोटों की राजनीति के लिए हमारे देश की अमन और शांति को खत्म करने पर तुली है, जो कि हम हरगिज बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमें अपने देश के संविधान के लिए अगर शहीद होना पड़ा तो हम उसके लिए भी तैयार हैं। वक्ताओं ने मंच से कहा, जब तक यह काला कानून वापस नहीं लिया जाएगा हम अपनी आवाज़ बुलंद करते रहेंगे व देश के संविधान के लिए लड़ते रहेंगे। वहीं सुनील बोरसे ने अपने उद्बोधन में कहा, देश का प्रधानमंत्री एवं गृह मंत्री बाबा साहब के लिखे संविधान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, जो सरासर गलत है और जो युवा इसके खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं उनकी गिनती उपद्रवियों में की जा रही है, उन पर लाठियां भाजी जा रही हैं, जो गलत है। इस सरकार के सच को कुचला जा रहा है, पर हम ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। अगर ये काला कानून वापस नहीं लिया गया तो हम आगे और आंदोलन करेंगे। बोरसे ने जुलूस में मौजूद सभी लोगों को संविधान की रक्षा करने की शपथ दिलाई। अधिक जानकारी के लिए विदिशा से हमारे रिपोर्टर ashish sahele की रिपोर्ट देखते रहिए the Khabardar news.
को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ, निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुत्व बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर 1949 को एक द्वारा इस संविधान को अंगीकृत करते हैं। धन्यवाद। बोलो जोर से जय भीम। दोनों हाथ उठा के बोले भाई साहब, जय भीम।
बोल दो जय भीम।
विरोध प्रदर्शन में समाज के सभी वर्गों ने हिस्सा लिया। आपको क्या लगता है कि आखिर भाजपा कह रही है कि CAA से, NRC से किसी भारतवासी को कोई नुकसान नहीं है, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, फिर ये इतने बड़े विरोध प्रदर्शन हो रहा है, आपको क्या लगता है कि इससे मूल नुकसान क्या है?
देखिए, मैं इस संदर्भ में पहले आपकी बात का जवाब दे दूं कि सभी समाजों के लोगों ने हिस्सा लिया। असल में जब देश की आज़ादी की लड़ाई की हम लड़ रहे थे तब भी सभी समाजों के लोग हमारी आज़ादी की लड़ाई के साथ खड़े थे, आज भी खड़े हैं और आने वाले हजारों साल तक हमारा देश अक्षुण्ण बनकर खड़ा रहेगा। मैं ये कहना चाहता हूँ, भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार, मोदी जी की सरकार है, वो झूठ बोलने का स्पेशल ट्रेनिंग देने वाली सरकार है। देश को केवल सत्ता पाने के लिए, सत्ता में बने रहने के लिए इस तरीके के षड्यंत्र वो कर रही है। इससे हमारे देश को कोई फर्क पड़ने वाला नहीं।
नहीं, इस कानून से क्या नुकसान है देशवासियों का?
इस कानून से तो हर तरह का नुकसान है, देश विखंडित हो जाएगा, भाई भाई से लड़ेगा, हर तरह के इस समस्या से हमारे देश में विखंडता आएगी और हमें तत्काल प्रभाव से इस कानून को वापस लेने के लिए आज हम सबने रैली निकाली।
लोगों के साथ शामिल हुए NRC के विरोध में, क्या कारण है उसका?
जी। ये इंसानियत की लड़ाई है जी, इंसानों को बांटा जा रहा है।
क्या आपको लगता है कि मुसलमानों के खिलाफ या उनके साथ नाइंसाफी हो रही है?
हाँ, सभी के साथ नाइंसाफी है, हिंदुओं के साथ भी है और मुस्लिमों के साथ बहुत बहुत ज़्यादा है, ऐसा मानना है मेरा।
भाई मोदी।
बहुत
देश के संविधान की बात करते हैं और दूसरी तरफ 6 धर्म के लोगों को CAA में शामिल करने की बात करके जो भारत की धरती पर पैदा हुआ मुसलमान उसको इग्नोर करते हैं, तो इनके हर कानून में षड्यंत्र और साजिश की बू आ रही है।
राज्यसभा में बहुमत में नहीं थी भाजपा की सरकार, इसके बावजूद भी बहुमत से पारित हुआ। तो क्या जो सेकुलर दल हैं हिंदुस्तान के, उनका मूक समर्थन था क्या?
देखिए, इसमें राज्यसभा में जो लोग पहुंचे लोग हैं, जिस हम पार्टी को बिलोंग करते हैं, उनकी अपनी नीति के आधार पर इसका विरोध तो भरपूर तरीके से किया गया, लेकिन जिस तरीके से रणनीति के तहत राज्यसभा में बिल पास हुआ है, ये चिंता का विषय है और इस पर गंभीरता से चिंता होगी करते हुए इसके ऊपर आगे जो है कार्रवाई होगी और इसी के तहत लोग इसका विरोध कर रहे हैं। और ये बात जो पास हुआ है, लेकिन उसके बाद का जो विरोध हुआ है, हम उसकी तरफ अग्रसर होकर के लड़ाई लड़ने की तैयारी कर रहे हैं।
The Khabardar Hindi news channel के साथ जुड़े रहने के लिए the Khabardar Hindi news channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।